अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back my YouTube channel. आज मैंने बहुत ही खूबसूरत सा नेक का डिज़ाइन रेडी किया है। इसमें मैंने ऑर्गेन्जा का यूज़ किया है और उसके साथ साथ मैंने एक लेस लगाई है, सीक्वेंस लेस मैंने इस्तेमाल की है। बहुत ही खूबसूरत सा ये नेक का डिज़ाइन है। जितना खूबसूरत ये नेक का डिज़ाइन और डिसेंट सा लग रहा है उतना ही ये बनाने में आसान है। तो चले फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे, आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा मज़ीद इसी तरह की वीडियोज़ के लिए। तो सबसे पहले लेस ले ली है मैंने शॉकिंग पिंक कलर की, सीक्वेंस लेस है ये, और ऑर्गेन्जा मैंने बेस कलर की लिए। इन चीज़ों को साइड पे करते हैं तो गले को कटिंग कर लेते हैं। पौने पाँच इंच मैंने गले का निशान लगाया, चार इंच सात पॉइंट गले का निशान है और जो लंबाई हम इस गले की रखेंगे वो सात इंच रखेंगे। और यहाँ भी पौने पाँच इंच का ही निशान लगा लिया और सेम उसी तरह ही जैसे मैं गला कटिंग करने आपको बताती हूँ, एल शेप में हम लाइनें लगा लेंगे। लाइनें लगाने के बाद बाद में इसकी हम गले की जो ऊपर से गोलाई रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने लाइनें ड्रॉ कर ली है, अब हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। तो इस तरह से हम गले की गुलाई कर लेंगे। ऊपर से हल्का सा गुलाई में लेंगे और नीचे से हम थोड़ा सा कर्व में रखेंगे इस गले को। तो इस तरह से हल्के से पहले मैंने डॉट लगा लिया था, उसके बाद इन्हीं निशानों को मैं अच्छे से डार्क कर लूँगी। तो देखिए यहाँ से मैंने हल्की सी गुलाई ली, तकरीबन ढाई इंच से मैंने गुलाई रखी और अंदर वाली साइड पे, और बाकी की जो इसकी जो लाइन थी वो मैंने गुलाई थोड़ा सा बाहर वाली साइड पे रखी। हल्का फुल्का सा एक निशान ले लिया और जो मैंने नीचे से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था इस तरह से तिरछी नोक बना लेंगे। ज़्यादा तिरछी नहीं रखनी, बस हल्की सी ही मैंने की है। तो अभी थोड़ी सी गुलाई मुझे कम लग रही है, दोबारा से हम इसको अच्छे से थोड़ा सा और गुलाई दे लेंगे अंदर वाली साइड पे ही, क्योंकि हल्के हाथ से पहले आप निशान लगा लेंगे। अगर वो थोड़े बहुत आपको कमी पेशी ज़्यादा लगती है तो उनको हम दोबारा से डार्क कर लेते हैं और थोड़ा सा आगे पीछे भी कर सकते हैं। तो इस तरह से जैसे गले की शेप मेरी परफेक्ट आ जाएगी उसके बाद मैं इसको कट कर लूँगी ना। अब मुझे लग रही गले की परफेक्ट बिल्कुल ठीक है। तो टोटल जो गले की लंबाई हो गई है अब वो साढ़े सात इंच हो गई है। हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया था, जो चौड़ाई थी वो सेम ही हमने पौने पाँच इंच रखी है, चौड़ाई थी वो थोड़ी सी हमने बढ़ा, लंबाई जो थी वो हमने थोड़ी सी बढ़ा ली है, वो साढ़े सात इंच कर दी है। तो बाहर से मैंने निशान लगा लिया पौने इंच का। अब एक और गला कटिंग कर लेंगे, इसी चेपी बुकरम के ऊपर तीन इंच गले की चौड़ाई का निशान लगा लेंगे और साढ़े चार इंच गले की लंबाई का निशान लगा लेंगे। तो ये इसके दरमियान में जो हम गला ड्रॉ करेंगे वो वी शेप में गले को ड्रॉ कर लेंगे और इस तरह से हम स्केल की मदद से तिरछी लाइन लगा लेंगे। तो ये देखिए हमारा वी शेप में गला आ गया है, लेकिन इस गले पे भी हल्की सी हम गुलाई देंगे, बिल्कुल एक सूत्र का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से बस हल्की सी गुलाई दे लेंगे। तो ये डबल गला बन रहा है, तो दोनों गले मैंने एक ही चेपी बुकरम के ऊपर कट कर लिए हैं। तो देखिए इस तरह से एक सूत्र का मार्जिन छोड़ते हल्की सी मैंने इस पर गुलाई दे ली, बाहर वाली सेम चेपी बुकरम रखी, इसकी मैंने पौना इंच ही रखी है। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। ड्राफ्टिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। पहले सबसे पहले बाहर की चेपी बुकरम कटिंग कर देंगे, उसके बाद जो हमने सबसे पहले बड़ा गला कटिंग किया था उसको कट कर लेंगे।
और अब हम वी शेप में जो हमने छोटा गला कटिंग किया वो वाला भी कट कर लेंगे। तो दोनों गले की कटिंग कंप्लीट हो गई है। देखिए कुछ इस तरह से गले की शेप आएगी। गले हमने कटिंग करके रखे हैं, इनको फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बड़े गले को पेस्ट करेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर ही। तो दरमियान वाली जो कटिंग थी उसको रखते हुए इस तरह से पेस्ट कर लेंगे और बाद में इस कटिंग को हम हटा देंगे। तो देखिए ये पेस्ट मेरा अच्छे से हो गया है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लूँगी। तो एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया और दरमियान में मैंने छोटे छोटे से कट लगा ली। अब ग्लू की मदद से इस एक्स्ट्रा कपड़े को चेपी बुकरम के ऊपर फोल्ड कर दूँगी। पूरे कपड़े को इसी तरह ही मैंने गले को ग्लू लगा ली और कपड़े को प्रेस के साथ अच्छे से फोल्ड करते जाएंगे और प्रेस लगाते जाएंगे तो ये अच्छे से यहाँ पे पेस्टिंग हो जाएगी एक्स्ट्रा कपड़े की और यहाँ तक ये गला हमारा कंप्लीट हो जाएगा। सारी साइडों में से कपड़े को फोल्ड कर लेंगे प्रेस के साथ और अब इस गले को डबल करके इसकी दरमियान की मार्जिन लाइन लगा लेंगे। तो ये देखिए गले की मार्जिन लाइन लगा ली। अब दरमियान में इसके हम कट का निशान लगाएंगे और शर्ट ले लेंगे, शर्ट पे भी लगा लिए। दरमियान की शर्ट की मार्जिन लाइन और गले की मार्जिन लाइन को मिलाते हुए इस पे सेम चेपी बुकरम के साथ साथ रख के सिलाई लगा लेंगे। इसको साइड पे करते हैं। अब हम पेस्टिंग कर लेते हैं। जो छोटा गला हमने वी शेप में कट किया था उसको, गला मुझे थोड़ा सा चौड़ा ज़्यादा लग रहा था, इसको हम कटिंग कर दें क्योंकि बाद में इस गले को हमने हटा देना है और गेंजा के ऊपर चिपकाना है। तो सिर्फ जस्ट हमने शेप के लिए ये गला लिया है, बिल्कुल बारीक सा ही। तो इस तरह से इसको मैं डायरेक्ट पेस्ट कर लूँगी और गेंजा के ऊपर। इसमें प्रिंटेड कपड़ा यूज़ नहीं करूँगी और गेंजा के ऊपर पेस्ट करूँगी। अब इसके भी एक्स्ट्रा कपड़े को मैं कट कर दूँगी, जैसे कि मैंने बड़े गले के कपड़े कट किया था। और इसके एक्स्ट्रा कपड़े को मैं फोल्ड नहीं करूँगी क्योंकि इसकी फोल्डिंग हम बाद में देंगे जब चेपी बुकरम को हटा देंगे। तो देखिए इसकी भी दरमियान की मार्जिन लाइन मिला ली और कट का निशान लगा लिया। अब ये मैंने लिया डबल फोल्ड करके और गेंजा लिए। इसकी मेजरमेंट्स बता देती हूँ। इसकी साढ़े बारह इंच मैंने चौड़ाई रखी है और लंबाई ग्यारह इंच रखी है। जो गला हमने ये बनाया इसकी अकॉर्डिंग ही तकरीबन लिया है। एक एक इंच मैंने दोनों साइडों से एक्स्ट्रा लिया है जो कि बाद में हम इसको फोल्ड कर लेंगे। अब इसको डबल करते हुए मैं इस पर अच्छे से प्रेस लगा लूँगी दरमियान की लाइन बनाते हुए। और गेंजा गले में मैं डबल लगाऊंगी, सिंगल नहीं लगाऊंगी, डबल का यूज़ कर रही हूँ। बंद वाली साइड में नीचे को रखा है। तो इस तरह से ऑर्गेन्जा वाला गला है और ये जो मैंने गला तैयार किया था इसको ऑर्गेन्जा कपड़े पे रखते हुए दरमियान की मार्जिन लाइन मिला के हम इस पर बना लेंगे। तो ये देखिए सबसे पहले हम कपड़े वाले गले पे शर्ट को तैयार करेंगे। तो इसकी जो हमने एक सिलाई लगानी है, जस्ट हमने ग्लू के साथ पेस्ट किया था, यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे तो अच्छे से सिक्योर हो जाएगा कपड़ा। अब उसके बाद शर्ट रखी हमने और ये गले को शर्ट के ऊपर सीधा रखेंगे, यानी शर्ट का सीधा साइड और गले का सीधा साइड मिलाते हुए दरमियान की मार्जिन लाइन पे सिलाई लगा लेंगे, जो कि हमने प्रेस के साथ बनाई हुई थी मार्जिन लाइन। अब चेपी बुकरम के साथ साथ रख के मैं सिलाई लगा लूँगी। बिल्कुल चेपी बुकरम के साथ नहीं लगाऊंगी, हल्का सा बिल्कुल थोड़ा सा मार्जिन छोड़ूंगी ताकि जब हम गले को पलटते हैं तो गले में नीटनेस बहुत अच्छी आती है।
तो इस तरह से देखिए गले की मेरी सिलाई लग के कंप्लीट हो गई है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को मैं कट कर दूँगी। सिलाई देखिए बिल्कुल थोड़ा सा मैंने मार्जिन छोड़ा है, बिल्कुल यानी कि जितनी हमारी एक सुई है इतना बारीक सा मैंने मार्जिन बस छोड़ा है। सूतर का मार्जिन तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो सुई के जितना ही बस मार्जिन छोड़ा है। एक्स्ट्रा कपड़े को सारे को कट कर दूँगी और इसमें छोटे छोटे से पूरे गले में कट लगा लूँगी। कोनों पे अच्छे से थोड़ा सा डीप कट लगाएंगे ताकि फोल्डिंग में कोई मसला ना आए गले की। और उस इस गले को कटिंग लगा कट करने के बाद जो हमने कट लगाया उसके बाद उल्टी साइड पे इसको फोल्ड करेंगे और अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। गले पे अच्छे से मैंने प्रेस लगा ली है और इसकी मैंने तुरपाई नहीं की, मैंने ऐसे ही फ़िलहाल गले को छोड़ा है क्योंकि ऑर्गेन्जा इसके दरमियान में दबाते हुए लास्ट में हम इसकी तुरपाई करेंगे। अब ऑर्गेन्जा पे नेकलाइन तैयार कर लेते हैं। ये मेरे पास जो ऑर्गेन्जा का मैंने कपड़ा लिया था वो वाला है और उसके बाद इस पर गले को रखते हुए दरमियान की मार्जिन लाइन मिलाते हुए सिलाई लगा लेंगे। इसका भी सेम हमने दोनों साइड मतलब सीधे साइड ही मिलाया। ऑर्गेन्जा का वैसे कोई सीधा उल्टा नहीं है, लेकिन इस तरह से चेपी बुकरम वाला हिस्सा मैंने ऊपर को किया है और इसके कपड़े को मैंने फोल्ड नहीं करना, ऐसे ही छोड़ना क्योंकि बाद में मैंने चेपी बुकरम को हटा देना है। तो यहाँ पे मैं पिनअप कर लूँगी ताकि गला अपनी जगह से बिल्कुल भी ना हिले। और यहाँ से अच्छे से इसको फिक्स करते हुए बिल्कुल ये भी चेपी बुकरम के साथ सिलाई नहीं लगानी, हल्का सा छोड़ के लगानी है ताकि जब हम फोल्डिंग देंगे अच्छे से हमारी फोल्डिंग आ जाएगी। तो गला मेरा बन चुका है सिलाई लगने के बाद। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दूँगी। इस गले में भी हल्के हल्के से कट लगा लूँगी और नोक पे भी डीप कट लगाएंगे। अब उसके बाद देखिए ये जो एक्स्ट्रा जो हमने चिपकाई चेपी बुकरम इसको हटा देंगे। अब इस कपड़े को पलटते हुए एक सिलाई लगा लें। अब कपड़े को जो पलटा है और जो नीचे सिलाई वाला एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको मैंने एक्स्ट्रा जो पट्टी ये लगाई है इसकी तरफ ही कपड़े करते हुए और जो एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया उसके ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ। जो नीचे वाला चौड़ा कपड़ा है उस पर सिलाई नहीं लगाई, जो हमने कपड़ा गले के साथ अटैच किया था उस पर ये सिलाई लग रही है ताकि जब हम इसको नीचे को फोल्ड करेंगे तो सिलाई भी हमारी नीचे वाली साइड पर ही चली जाएगी। अच्छा, सिलाई लगाने का ये मकसद है गला अच्छे से नीट आ जाएगा और जैसे बैक वाला फ्रंट की तरफ और फ्रंट वाला बैक की तरफ पलट के नहीं जाएगा। तो इसको अच्छे से मैं प्रेस कर लूँगी और एक्स्ट्रा कपड़े को फोल्ड कर लूँगी। देखिए प्रेस लगा लिए। अब जितना भी नीचे वाला एक्स्ट्रा मार्जिन था कपड़े का वो मैंने बिल्कुल बारीक सा फोल्ड कर लिया जितनी हमारी लेस है। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको फोल्ड कर लिया। अब इसकी तुरपाई हम नहीं करेंगे, इस पर उल्टे साइड पे ही सिलाई लगा लेंगे क्योंकि ऊपर को लेस आ जाएगी तो तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं है और सिलाई लगी हुई भी लेस के नीचे के दबाव में आ जाएगी। अब सिलाई लगाने के बाद इस पर हम जो हमने सीक्वेंस लेस ली थी इसको रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल आउटलाइन के ऊपर इस लेस को फिक्स करेंगे और लेस की ही आउटलाइन के ऊपर सिलाई लगाऊंगी। एक ही सिलाई के साथ लेस को फिक्स करूंगी, बार बार सिलाइयाँ नहीं लगाऊंगी। एक सिलाई लगानी है, डबल इसको नहीं करूंगी क्योंकि बारीक सी हमारी लेस है तो आराम से एक सिलाई के साथ ये फिक्स हो जाएगी।
अब सिलाई लग के मेरी वी शेप में नेक लाइन रेडी हो गई ऑर्गेन्जा के ऊपर। अब हमने जो शर्ट का गला बना के रखा था उसको इसके ऊपर सेट कर लेंगे अच्छे से, दोनों की मार्जिन लाइन मिलाते हुए। ऊपर से शोल्डर वाली साइड पे भी एक ही जितना हमने कपड़ा रखना है, ज़्यादा कम या ज़्यादा नहीं करना। अच्छे से सेट करेंगे। अब यहाँ से हम मेजर कर लेंगे कि हमने एक ही जितना मार्जिन छोड़ा हुआ है। अब दोनों साइड से दो दो इंच का मार्जिन आ रहा है। और आउटलाइन के ऊपर सेम इसी तरह जो कपड़े के ऊपर भी नेक लाइन तैयार की उसके ऊपर भी लेस लगा लेंगे। तो इसको पिन अप कर लेते हैं अच्छे से ताकि अपनी जगह से ये बिल्कुल भी ना हिले। पूरे गले को अच्छे से फिक्स करते हुए पिन अप कर लेंगे और उसके बाद जाके इस पर लेस लगाएंगे। अब गला अच्छे से मेरा पिन अप हो गया है। अब इसकी आउटलाइन के ऊपर रखते हुए मैं सिलाई लगा लूँगी। लेस की आउटलाइन और जो गले की आउटलाइन है दोनों को अच्छे से हम सेट करेंगे और सेम उसी शेप में ही सिलाई लगा लूँगी जिस शेप में नेकलाइन है। यहाँ से अच्छे से हम कोना बनाएंगे इसका और नीचे से भी अच्छे से वी शेप बना लेंगे। अब देखिए हाफ साइड लग चुकी है। उसके बाद यहाँ से दोबारा से हम एक नोक बना लेंगे फोल्ड करके लेस को, और लेस लग के गले कंप्लीट हो गई है। अब इसके एक्स्ट्रा कपड़े जो ऑर्गेन्जा का था उसको मैंने कट करके और उतना सिर्फ मैंने रख लिया जितना मैंने गले के नीचे फोल्ड करना था। अब इसकी हम तुरपाई कर लेंगे अच्छे से। अब देखिए गले की मैंने अच्छे से कपड़े ऑर्गेन्जा को फोल्ड करते हुए नीचे वाली साइड पे तुरपाई कर ली है। अब यहाँ से कोई इरिटेट भी नहीं होगा, ना ही गले की चुभन होगी। जो लोग कहते हैं और ऑर्गेन्जा का neck design हमें चुभता है, तो उसके लिए ये वाला बहुत अच्छा मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स दी है कि इस तरह से हम कपड़े को नीचे वाली साइड पे गले के नीचे दबाते हुए ऑर्गेन्जा कपड़े को तुरपाई कर सकते हैं। तो आज का गला बनने के बाद बहुत ही डिसेंट और ख़ूबसूरत लग रहा है और इसके बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और ये neck design बनाना सीखिएगा। मज़ीद इसी तरह की नेक के डिज़ाइन आप लोग के लेकर आती रहूँगी। इसके दामन का डिज़ाइन भी बनाऊँगी बहुत ही खूबसूरत। इंशाल्लाह नेक नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इसके दामन का डिज़ाइन शेयर करूँगी और बैक नेक भी इसकी कैसे बनाएंगे हम वो भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इंशाल्लाह फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक अच्छा सा कमेंट मुझे ज़रूर कीजिएगा कि आज की आप डिज़ाइनिंग आप लोग को कैसी लगी। मैं फिर आऊँगी नई वीडियो नई डिज़ाइनिंग के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।